अस्थायी बंदोबस्ती नाम का एक कानून आता है जो बंगाल, बिहार और उड़ीसा में लागू होता है। उस समय हम लोग बिहार में ही थे, बिहार में नहीं बल्कि हम लोग कहाँ पे थे, बंगाल में ही थे। बिहार तो बना भी नहीं था उस समय सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। और ये क्या करता है इस बंदोबस्ती के नाम पर कि जो जमीनें हैं, आपका जो जमीन था जहां आप जोत कोड़ कर रहे थे, उस जमीनों को क्या करता है, अस्थायी बंदोबस्ती के नाम पर उस जमीनों को सर्वे कराता है। और सर्वे करके पट्टा, ये जो आपका जमीन है तो आपको मिलना चाहिए था, आपको मिलना चाहिए था ना, लेकिन ऐसा नहीं करता है। अंग्रेज थे बहुत चालाक, वो पट्टा बाहर से लाए हुए जमींदार को, कोई यूपी से लाता है, कोई बिहार से लाता है, बंगाल से लाता है, और जमींदार को हाथ में पट्टा दे देता है कि जमीन का लगान तुमको वसूलना है इससे, हम लोग से। अब जमीन हमारा है जिसको हम सदियों सदियों से जोत कोड़ कर रहे हैं, हम कोड़कर बनाए, उसमें करहा किए, उसको हम जंगल को साफ करके खेती करने लगाए लायक बनाए, और उसमें अगर हमका लगान लीजिएगा तो हम लगान देंगे क्या, देंगे क्या? नहीं। फिर विद्रोह शुरू हो गया। तो सत्रह सौ तिरानवे में ये अस्थायी बंदोबस्ती के नाम पे, तो इसको दबाने के लिए अंग्रेज लोग क्या किया, बहुत चालाक था अंग्रेज लोग, उनमें क्या किया, मान लीजिए हमारा जमीन है और हम चार भाई हैं, तो चार भाई में दो भाई को लठैत के रूप में नियुक्त कर लिया। आज जो पुलिस है ना, वो अंग्रेज का उस समय लठैत था, वही वही जो आज का जो पुलिस है उस समय का लठैत था, वही लठैत प्रोग्रेस होकर पुलिस बना। अब सुनिएगा, उसके बाद क्या करता है, जैसे मान लीजिए आप दो चार भाई हैं, दो भाई जमीन देने के लिए तैयार है, लगान देने के लिए तैयार है, न, तैयार नहीं है, तो दूसरा भाई को इंप्लॉयमेंट कर लिया, मतलब ले लिया अपने तरफ में और उसको देने लगा। क्या देने लगा? सैलरी, एक पैसा दो पैसा इस तरह सैलरी में रख लिया। और अगर आप विरोध करते हैं कि हम अपना जमीन का लगान नहीं देंगे, तो आपके भाई से आपको ही लड़ा दिया, भेज दिया आपको भाई को मारने के लिए, जा तुम्हारा भाई विरोध कर रहा है। इस तरह से अंग्रेज ने भारत के लोगों को भारत से ही लड़ा दिया, मतलब अपने लोगों को अपने से ही लड़ा दिया ताकि आप विरोध नहीं कर सके। तो इस तरह से जमीन के छीनने का क्रम चलता रहा। फिर अठारह सौ बीस ईस्वी में होता है कोल विद्रोह, अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में दूसरी बार होता है कोल विद्रोह। तब जब इस तरह का विद्रोह जब होने लगा तो इसके लिए एक स्पेशल एक्ट बना, कहाँ के लिए? छोटा नागपुर के लिए एक स्पेशल कानून बना अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में, जिसको बोलते हैं हम लोग छोटा नागपुर सीमांत एजेंसी। अठारह सौ सैंतीस में बनता है ये कानून। तब बिहार का उदय भी नहीं हुआ था, जब तब बिहार भी नहीं बना था, तब हमारे लिए एक स्पेशल कानून बना था छोटा नागपुर वासियों के लिए, झारखंड वासियों के लिए। फिर ये लड़ाई का क्रम चलता रहता है। फिर आता है बिरसा मुंडा का आंदोलन, अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में बिरसा मुंडा का आंदोलन शुरू होता है और उन्नीस सौ ईस्वी में खत्म होता है। जब इतना सारा और भी इसके क्रम में कम से कम पूरे भारत में हम लोग ने कम से कम डेढ़ सौ से ज्यादा लड़ाइयां लड़ी हैं, डेढ़ सौ से ज्यादा विद्रोह किया है। ये ऑथेंटिक प्रूफ है, दस्तावेज है। सबसे ज्यादा लड़ाइयां भारत में हमने अपने जमीन की रक्षा के लिए, अपने जल जंगल जमीन की रक्षा के लिए लड़ा है, ये प्रूफ है। तो जब उन्नीस सौ का में जब बिरसा मुंडा का आंदोलन खत्म होता है, जब बिरसा मुंडा मारे जाते हैं, तो एक अंग्रेज था जिसका नाम था हॉफमैन, वो एक कमेटी बैठाता है, कहता है कि हम पूरा भारत में राज कर रहे हैं, लेकिन एक छोटा नागपुर का पठारी क्षेत्र है जहां सबसे ज्यादा विद्रोह हो रहा है, सबसे ज्यादा विरोध हो रहा है अंग्रेजों का, कारण क्या है? तब उस कमेटी का निर्णय आता है 1901 ईस्वी में। जांच कमेटी जो बैठता है, वो जांच कमेटी कहता है कि झारखंड के जो लोग हैं अपनी माटी को माए के समान मानते हैं। क्या? माए के समान। और किसी के माए में अगर हाथ डालिएगा तो छोड़ेगा नहीं, चाहे कितना ही मजबूर व्यक्ति का नहीं हो। बोला ऐसा बात है? तो बोला हाँ ऐसा बात है। अगर उनके जल जंगल जमीन को सुरक्षित कर दिया जाए, उनको जंगलों में जाने का प्रवेश का इजाजत दे दिया जाए, उनके जमीन उसके अधिकार में दे दिया जाए, उसके जमीन के लिए एक अलग कानून बनाया जाए, तो हो सकता है ये विद्रोह शांत हो जाएगा। तब जे एच हॉफमैन ने इस बात को देखा, जाना, सोचा, समझा और क्या किया। पहला सर्वे हमारा स्टार्ट होता है 1902 ईस्वी में, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर चल रहा है, 1902 ईस्वी में, और ये खत्म होता है 1905 ईस्वी में। सर्वे 1902 ईस्वी में पहला सर्वे शुरू होता है और खत्म होता है 1905 ईस्वी में, और लागू होता है 11 नवंबर 1908 ईस्वी को, जिसको हम लोग बोलते हैं छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम सीएनटी, जो अभी हमारे क्षेत्र में जहां बैठे हैं वहां भी ये कानून लागू है। किस लिए बनाया गया कानून? बाहरी, जब आप सीएनटी की धारा को पढ़ेंगे, जब सीएनटी के पैराग्राफ को पढ़ेंगे, जब सीएनटी के कानून को आप जब पढ़ेंगे, तो पहले ही पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि इस कानून का बनाने का मेन मकसद है छोटा नागपुर वासियों का उनकी जमीन, जल जंगल जमीन की रक्षा करना है, उसको अतिक्रमण, बाहरी लोगों के अतिक्रमण से बचाना है। तो एक बात बताइए, अपरा छपरा गंगा पार बिहार यूपी दिल्ली से आए हुए लोग यहाँ जमीन कैसे खरीद लिए? यानी गलत तरीके से खरीदे। जब यहाँ सीएनटी कानून लागू है कि नहीं, और यहाँ बीटीपीएस सामने यहाँ जमीन खरीदा ना बाहरी लोग, तो कैसे खरीद लिया? यानी गलत तरीके से खरीदा है। झारखंड के 18 जिलों में यह कानून लागू है। संथाल परगना में एसपीटी लागू है, संथाल परगना कानून लागू है ना, लेकिन यहाँ छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम लागू है, लागू है। और उसका धारा 46 का क कहता है कि अगर कोई आदिवासी है तो केवल आदिवासियों को ही जमीन बेच सकता है, लेकिन उसी थाना का होना चाहिए। मतलब इस थाना का जो है उसी थाना का आदिवासी ही जमीन ले सकता है। अगर दूसरा दूसरा थाना का अगर ये आदिवासी है तो जमीन नहीं ले सकता है। जैसे मान लिया जाए एक भोगला सोरेन है बोकारो, बोकारो का, बोकारो थाना का, और एक भोगला सोरेन है डुमरी थाना का, चाहे मंगरा सोरेन, तो उसका जमीन नहीं ले सकता, उसी थाना का होना चाहिए, ऐसा कानून बनाया था। और अगर कोई ओबीसी है तो केवल ओबीसी को ही जमीन बेच सकता है, लेकिन उसी जिला का होना चाहिए। जैसे अगर मोतीलाल महतो गिरिडीह जिला का है और जयराम महतो धनबाद जिला का है, और धनबाद से हम हम अपना जमीन अगर जयराम महतो को बेचना चाहें तो नहीं बेच सकते। तो फिर ये बाहर से आए हुए, बाहर राज्य के आए हुए लोग जो यहाँ पर नौकरी किए, रिटायर किए, यहाँ पर जमीन ले लिए, यहाँ घर बना लिए, कैसे बना लिए? यानी सीएनटी का अतिक्रमण हुआ है, गलत तरीके से लिया गया है, लिया गया है कि नहीं? और इसका ताजा ताजी उदाहरण है कौन जो अभी पकड़ा रहा है, छवि रंजन। बताइए, डीसी तक मिला हुआ है, कई सौ एकड़ का जमीन का घोटाला कर दिया। तो किस पर भरोसा कीजिएगा? सब हमारी जमीनों पर लूटने पे लगे हैं। कारण, कारण कि राज्य सरकार की जो, राज्य सरकार जो है वो नौकरशाही के हाथों बिक चुका है, नौकरशाही उसको चला रहा है, ये कारण है।
तो ये हमारा सीएनटी का कानून था जो हमारा सुरक्षा कवच था। वो बोला था अंग्रेज भले था बुरा था, लेकिन हम लोग के लिए कुछ अच्छा चीज बना के गया था। वो बोला था कि छोटा नागपुर वासी जो हैं वो कम पढ़े लिखे लोग हैं, बहुत ईमानदार, बहुत ही कुशल, बहुत ही समझदार, मतलब अपना जीवन यापन करने के लिए केवल कमाते खाते हैं, इनको दुनिया से कोई मतलब नहीं है, पूंजीपति होने से इसका कोई मतलब नहीं है। अगर इनका सीएनटी में अतिक्रमण होता है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम में अतिक्रमण होता है, तो बेचारे कहीं का नहीं रहेंगे। और आज देखिए वो बात सच हो रहा है। तो पहला सर्वे कब हुआ था? 1908 ईस्वी में, ठीक है, पहला 1908 में। अब कुछ लोग कहते हैं 1908 में दूसरा सर्वे हुआ, 1925 में शुरू हुआ, खत्म हुआ 1928 में और लागू हुआ 1932 में, जिसकी हम लोग मांग कर रहे हैं। 1908 का जो सर्वे था वो था कैडस्ट्रल सर्वे और 1932 का सर्वे जो है वो है रिविजनल सर्वे। इसी में हमारा खतियान इशू हुआ था, इसीलिए इसका मांग हम लोग कर रहे हैं 1932 का। तीसरा सर्वे हुआ उन्नीस सौ चौवन का और चौथा सर्वे हुआ उन्नीस सौ चौसठ का। ये चार सर्वे हमारा हुआ है। हम सरकार से मांग करते हैं कि सबसे पहले आप 1932 को लागू कीजिए। 1932 को अब हम लोग क्यों मांग कर रहे हैं तो जानना चाहिए ना, जानना चाहिए कि नहीं? इसलिए लागू कर रहे हैं क्योंकि 1932 का जो सर्वे है वो झारखंड के 85% इलाकों में हुआ है और ये अच्छा सर्वे है, सबसे परफेक्ट सर्वे है। केवल, केवल कोल्हान का कुछ हिस्सा छूटा है जहां उन्नीस सौ चौसठ में सर्वे हुआ है। तो हम सरकार से ये मांग करते हैं कि 1932 को डेडलाइन माना जाए और उन्नीस सौ चौसठ तक जाए, और उन्नीस सौ चौसठ से पहले जितना सर्वे हुआ है, चाहे उन्नीस सौ चौवन का सर्वे हो, चाहे उन्नीस सौ बत्तीस का सर्वे हो, चाहे उन्नीस सौ आठ का सर्वे हो, चाहे अठारह सौ संतानवे का सर्वे हो, और जहां जिस जिला में जैसा सर्वे हुआ है उस आधार पर हमारा स्थानीयता निर्गत करे। मतलब अगर कोई व्यक्ति अगर स्थानीय बनाने जाता है तो सबसे पहले मांगे कि आपके सब पास सर्वे सेटलमेंट है तो आप झारखंडी हैं, और इसी के आधार पर झारखंडी को पहचान दे कि झारखंडी कौन है। जब भी कोई स्थानीय बनाने जाए तो ये चीज का मांग होना चाहिए कि आपके पास खतियान है तभी आप झारखंडी है। क्या गलत मांग है हमारा? तो बत्तीस हमारा मांग जायज है कि नहीं जायज है? अब जैसे ही बत्तीस को लागू करेगा हमारा झारखंड का पचासी परसेंट इलाका कवर हो जाएगा, बचेगा पंद्रह परसेंट इलाका, उसको उन्नीस सौ चौसठ के शामिल करेगा। हंड्रेड परसेंट लोग हम घुस गए कि नहीं घुस गए? बाहरी लोग छटा गए कि नहीं छटा गए? क्योंकि उनके हाथों में खतियान नहीं है, उनके हाथों में खतियान। अब रघुवर दास आया उन्नीस सौ पचासी करके चला गया, किस आधार पे भाई? अगर ये र, ये अगर ये मकान बना है तो इसमें भी पहले बीम डलाया है, पहले एक आधार बना है, बना है कि नहीं बना है? बिना आधार का कुछ होता है क्या? इस अगर इस घर को खड़ा कर देंगे बिना आधार का धस नहीं जाएगा। रघुवर दास यही किया था उन्नीस सौ पचासी लाके। अगर उस उन्नीस सौ चौसठ के सर्वे सेटलमेंट को मानता और उसके आधार पर निर्गत करता तो सही था, लेकिन ऐसा नहीं किया, जो गलत था। हम उसका भी विरोध करते हैं, हम हेमंत सोरेन सरकार का भी विरोध करते हैं, जो जो भी पार्टियां संलग्न है हम सबका विरोध करते हैं। आप लोगों ने गलत किया, हमें ठगने का काम किया, तो उससे हम परिभाषित होंगे।